देवभूमि स्वर्ण समाज संगठन के कार्यकर्ताओं के वाहनों को शोधी बैरियर के पास रोका जा रहा है। यहां पर पुलिसकर्मी एक एक वाहनों की तलाशी लेने के बाद आगे छोड़ रहे हैं, जिस वजह से शोधी बैरियर में जाम की स्थिति बनी है। himachal pradesh के शिमला में देवभूमि स्वर्ण समाज संगठन के कार्यकर्ताओं ने शोधी में खवारा चौकी पर राष्ट्रीय राजमार्ग पाँच यातायात ठप कर दिया है। कार्यकर्ता सड़क पर बैठे हैं, जिसके चलते शिमला चंडीगढ़ हाईवे पर वाहनों की आवाजाही बंद हो गई है।
स्वर्ण समाज के कार्यकर्ताओं की तलाश में पुलिस वाहनों की जांच कर रही है। देवभूमि स्वर्ण समाज संगठन के कार्यकर्ताओं के वाहनों को शोधी बैरियर के पास रोका जा रहा है। यहां पर पुलिसकर्मी एक एक वाहनों की तलाशी लेने के बाद आगे छोड़ रहे हैं, जिस वजह से शोधी बैरियर में जाम की स्थिति बनी है। हालांकि आपातकालीन वाहन को जाने दिया जा रहा है, लेकिन रूटीन और ड्यूटी पर जाने वाले लोगों को ट्रैफिक की समस्या से दिक्कतों का सामना करना पड़ा। संगठन के लोगों का रात ढाई बजे के बाद ही शिमला में आना शुरू हो गया है। पुलिस ने करीब पाँच दर्जन डंडे वाहनों से कब्जे में लिए हैं। उधर शहर के circular road, lift, high court, bus stand, victory tunnel, विधानसभा और एक सौ तीन के पास पुलिस की तैनाती कर दी गई है। सुबह आठ बज के पैंतालीस मिनट पर सर्कुलर रोड पर स्थिति सामान्य थी। शिमला पहुंचने के अधिकतर रास्ते बंद कर दिए गए हैं। शालाघाट में बिलासपुर की ओर से आने वाली गाड़ियों को रोका जा रहा है। शिमला मंडी हाईवे पर तवी मोड़ के पास नाकेबंदी कर दी गई है। शिमला की ओर वाहनों के लिए ट्रैफिक वाया चक्कर डाइवर्ट किया गया है। k Channel के लिए शिमला से पुष्पिंदर कुमार की रिपोर्ट।